गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं जुगंतर दल के बारे में। हम लोग जानते हैं कि 1902 में हम लोगों के बंगाल में अनुशीलन समिति करके जो रेवोल्यूशनरी एक्टिविटीज के लिए कमेटी बनाया गया था, समिति बनाया गया था, लेकिन उसका जो कार्यकलाप था वो प्रैक्टिस मेंटली और जो भी एजुकेशन वगैरह सब कुछ चलता था, लेकिन एक्टिवली वो पार्टिसिपेट नहीं कर रहे थे रेवोल्यूशनरी एक्टिविटीज में। तो इसीलिए अनुशीलन समिति के अंदर से ही दो तीन यंग लोग आए उभर के, जो लोग चाहते थे कि active politics, active actively revolutionary activities में जाए। उन लोगों में से अरविंद घोष का जो भाई थे बारिंद्र कुमार घोष, और स्वामी विवेकानंद जी का भाई थे भूपेंद्र नाथ दत्त, उल्लासकर दत्त, हेमचंद्र दास कानूनगो एंड देवव्रत बसु, अविनाश चंद्र भट्टाचार्य। तो ये लोगों ने सोचा कि ऐसे नहीं चलेगा, तो इसलिए इन्होंने अलग से सोच बनाना शुरू किया। हालांकि इन लोगों को बैक कर रहे थे अरविंद घोष, भगिनी निवेदिता, बहुत सारे सुभाष चंद्र मल्लिक, चारुचंद्र दत्त करके उस जमाने में बहुत बड़ा बड़ा विप्लवी जो थे इन यंग लोगों को सपोर्ट कर रहे थे। इसीलिए ये लोगों ने क्या किया कि पहले जनमानस में हम लोगों को एक फिलोसॉफिकल कंसेप्ट विस्तार करना है कि कैसे भारतवर्ष में विप्लवी कार्यकलाप जो भी है रेवोल्यूशनरी एक्टिविटीज को फैलाया जाए। इसीलिए इन लोगों ने यहाँ पर 1906 18 मार्च में एक पेपर, न्यूज़पेपर निकाला, वो है जुगांतर पत्रिका। तो जुगांतर जो पत्रिका है वो कैसे सशस्त्र आंदोलन हमारे देश में फैलाया जाए, ये बात प्रचार चल रहा था। और उसी का ये उसी का एक कंसेप्ट वास्तव में रूपदान करने के लिए कमेटी बनाया गया, उसी का नाम है Yugantar Dol. Yugantar Dol का प्रतिष्ठा हुआ था 1907, 1907 में। इनका जो प्रतिष्ठा हुआ था कोलकाता में। इनका एड्रेस ये है बत्तीस नंबर मुरारी पुकुर लेन, जो अरविंद घोष और बारिंद्र कुमार घोष का वो पुराना उनका उनका जो पुराना घर है, पापा का घर था, वहां पर ऑफिस बनाया गया। तो ये जुगंतर दल जब प्रतिष्ठा किया गया, इसका मोटिव क्या है, अब आते हैं। तो जुगांतर दल जो प्रतिष्ठा किया गया था, इसका मोटिव यही है कि अपने प्रैक्टिस तो था ही, जो भी विप्लवी जो थे वो तो ऐसे ही नाम लिखा थे, जो लोग नाम लिखाते थे उनको फिजिकली फिट तो किया जाता ही था, और उसके बाद बॉडी को कृत्य साधना जैसा हम लोग बोलते हैं कि मेंटली वो वो लोग तैयार होते थे कि किसी भी हालत में सशस्त्र संग्राम के लिए वो लोग टूट पड़ेंगे, ऐसे प्रैक्टिस किया जाता था। और कैसे अस्त्र शस्त्र को चलाना है और बम कैसे बांधना है, हम बता देते हैं कि बम बांधने वाला कौशल यहाँ पर पहली बार यहीं जुगांतर दल के जो विप्लवी है यहीं पर प्रैक्टिस चलाया गया था पूरे बंगाल में पहली बार। जुगांतर समिति का एक विप्लवी का नाम हम लोगों को सामने आता है कि कोलकाता यूनिवर्सिटी में वो पढ़ते थे, कलकत्ता यूनिवर्सिटी उस जमाने में। उल्लासकर दत्त के ऊपर ये the responsibility आया था बम कैसे बांधा जाए। तो ऐसा भी रिकॉर्ड है कि मिदनापुर का एक विप्लवी है, मिदनापुर डिस्ट्रिक्ट का, उस जमाने में हेमचंद्र दास कानूनगो करके, जो अपना आ, आ, जो भी पुराना मतलब अपने घर घर का जो ज़मीन बेच के वो पेरिस गए थे बम बांधने का टेक्निक सीखने के लिए। तो इन्होंने क्या किया, अब ये इनका मेन लक्ष्य यही था कि पहले पहले ये लोग रेवोल्यूशनरी एक्टिविटीज़ मतलब डायरेक्ट एक्शन में विश्वास नहीं करते थे, लेकिन इतना अत्याचार चल रहा रहा था अंग्रेज़ ऑफिसर्स लोग तो ये संभाल नहीं पा, फिर वो टेररिस्ट एक्टिविटीज़ में मतलब टेररिस्ट एक्टिविटीज़ रेवोल्यूशनरी एक्टिविटीज़ जिसका हम लोग बोलते हैं, उसमें वो एक्टिवली चले गए। और वो आ, उन लोगों का मानना यही था, हालाँकि दो चार अंग्रेज़ ऑफिसर्स या लोगों को हत्या करके ये हम लोगों को फ्रीडम तो नहीं मिलेगा, लेकिन हम लोग जनमानस में जो पीपल है उनमें वो सचेतनता जो है अवेयरनेस बढ़ा सकते हैं और आत्मविश्वास फैला सकते हैं। इसी मोटिव के साथ Yugantar Dol अपना कार्यकलाप चला रहे थे। अब दूसरी पार्ट ये आते थे कैसे पैसा कलेक्ट होता था ये इतना सारा कार्यक्रम चलाने के लिए। पहले तो जो भी बड़े बड़े आदमी होता था वो डोनेशन देते थे, लेकिन जब इनका कार्यकलाप बढ़ता रहा तो आ, वो लोग डकैती करने भी शुरू कर दिए। हालाँकि पी मित्र जो थे अनुशीलन समिति के जो लीडर थे वो ये डकैती वाला जो प्रोसेस है समर्थन नहीं करते थे, लेकिन अरविंद घोष ने बोला कि अगर देश के देश मातृका के स्वाधीनता के लिए मतलब फ्रीडम के लिए तो डकैती भी करना है तो वो भी जायज़ है। अब आते हैं एक इंसिडेंट के बारे में बताते कि Yugantar Dol जो था हमारे बंगाल में, उसका जो सबसे बड़ा कार्य का कार्य था, एक इंपॉर्टेंस कार्य जो हिस्ट्री में दर्ज है वो है अलीपुर बोमा मामला केस। इसका हम लोग जानते कि बता देते कि Yugantar Dol में एक मीटिंग होता था, उसमें बहुत सारे मीटिंग में उस वक्त तय किया जाता था कि कौन सा पुलिस ऑफिसर, कौन सा कोर्ट का जज जो बंगाल के विप्लवी के खिलाफ या भारतीय स्वाधीनता संग्रामी जो उस वक्त होते थे उनके खिलाफ राय दे रहे हैं, अत्याचार कर रहे हैं, तो लिस्ट बनाते थे और हत्या कर देते थे। तो उस जमाने में हम लोग जानते हैं वो ईस्ट बंगाल, माने हम लोग जो ईस्ट बंगाल और असम का जो उस जमाने में जो लेफ्टिनेंट गवर्नर थे एंड्रू बैमफील्ड फुलर, और हमारा बंगाल का जो गवर्नर थे वो है सर एंड्रू फ्रेजर को हत्या करने की कोशिश यंग या Yugantar Dol के दल में कोशिश किया गया था। और उसके साथ साथ सबसे बड़ा जो इंसिडेंट को इन लोगों ने अंजाम देने के लिए सोचा वो था कोलकाता प्रेसिडेंसी जो अदालत है वो उनका जो जज था वो था किंग्सफोर्ड, किंग्सफोर्ड को हत्या करना था, क्योंकि किंग्सफोर्ड बहुत सारे बहुत ही अत्याचारी मूलक लॉ पास कर देते थे। बंगाली विप्लवी जो होते थे उस जमाने में उनको ऐसे सजा दे रहे थे बिना कारण, तो इसीलिए विचार हुआ कि किंग्सफोर्ड को मारना है। दो दो यंग विप्लवी थे उस वक्त, उनके ऊपर रिस्पॉन्सिबिलिटी गिरा, वो था प्रफुल्ल चाकी और खुदीराम बोस। ऐसा कहा गया कि डर से किंग्सफोर्ड को पता चल गया था कि इनको हत्या करने की कोशिश करेंगे बंगाल के जो भी रेवोल्यूशनरीज हैं, तो उन्होंने ट्रांसफर ले लिया बिहार के किंग्स, बिहार के वहां पर मुजफ्फरपुर में। ये लोग प्रफुल्ल चाकी और खुदीराम बोस वहां पर गए और, और तारीख बताया गया थर्टीन अप्रैल, तीस अप्रैल 1908 को उन्होंने जब गाड़ी निकल रहा था किंग्सफोर्ड के घर से उन्होंने बम फेंका, गाड़ी पूरी तरह से उड़ चुका था, लेकिन उस गाड़ी में किंग्सफोर्ड नहीं थे। Mrs and Mrs Miss and Mrs Kennedy करके दो लेडीज का उनका मृत्यु हो गया था। फिर उसके बाद पुलिस ने उनको पकड़ा। प्रफुल्ल चाकी के बारे में बताया गया कि फर्स्ट मई 1908 उनको गिरफ्तार करने से, जब गिरफ्तार किया तो उन्होंने आत्महत्या कर ली और खुदीराम बोस जी को उनको पकड़ा गया था। फिर विचार हुआ और उसके बाद उनका फांसी हो गया 11 अगस्त 1908, जो बंगाल में पहला फांसी हुआ था। भारतवर्ष में वैप्लविक कार्यकलाप के दौरान कोई विप्लवी का फांसी हुआ था। उसके बाद पुलिस ने क्या किया, किसने अंजाम दिया, कैसे हुआ ये घटना, पूरा सर्च किए। फिर उसके बाद अरविंद घोष कोलकाता के मुरारी पुकुर लेन जो जहां पर ऑफिस था वहां, और ये फोर्टी सेवन अरविंद घोष को लेकर फोर्टी सेवन विप्लवी को उन्होंने गिरफ्तार किया, इनके विरुद्ध केस डाला गया। उसी का केस का नाम है अलीपुर बोमा मामला केस। तो विप्लवी, इन विप्लवी को छुड़ाने के लिए चित्तरंजन दास जो उस जमाने में बहुत बड़ा वकील थे, उन्होंने आ, केस लड़ा था। आ, तो ऐसा कहा गया कि इंसिडेंट नरेन गोसाई करके जो एक विप्लवी थे वो पुलिस को सब बता दिए थे। तो उनको मारने के लिए जेल में कन्हैयालाल दत्त और सत्येंद्रनाथ बसु दो पिस्तौल बाहर से लेके आए थे, तो ये नरेन गोसाई को हत्या कर दिए थे। तो बहुत सारे घटना घटे, एक साल तक ये विचार पर्व चला और अरविंद घोष को छुड़ा लिया गया था, लेकिन बाकी जो विप्लवी थे उनको छुड़ा नहीं पाए थे। तो ये ज्यादातर लोगों का जेल हो गया था। 1909 में इसका राय आया था। तो बहुत सारे उसके बाद दमन नीति चलाया गया ब्रिटिश प्रशासन के द्वारा। 1909 अनुशीलन समिति और युगांतर दल को ब्रिटिश गवर्नमेंट ने बैंड कर दिया। और उसके बाद देखा गया कि विद्रोह जो भी दमन करने का बहुत सारा लॉ लाया गया। और हम लोग जानते हैं कि उसके बाद उस लेवल में विप्लवी कार्यकलाप नहीं चला था, लेकिन आ, काम चल रहा था, क्योंकि हम लोगों को पता चलता नाइनटीन जीरो नाइन नाइन्थ नवंबर में दरोगा नंदलाल बनर्जी जो प्रफुल्ल चाकी को पकड़े थे उसको गोली मार के हत्या कर दिया गया था विप्लवी के द्वारा। नाइनटीन जीरो नाइन दस फरवरी अलीपुर बोमा मामला के जो जो वकील थे, गवर्नमेंट वकील आशुतोष विश्वास को भी उन्होंने मार दिए थे। और नाइनटीन जीरो टेन चौबीस जनवरी पुलिस डेप्यूटी सुपरिंटेंडेंट शमसुल आलम को भी इन्होंने कोर्ट के हाई कोर्ट के अंदर ही इन्होंने गोली कर दिए थे। मतलब जो ये युगांतर दल के जो भी विप्लवी बाद में इन लोगों को हत्या कर दिया गया था। तो हम लोग देखते हैं कि उसके बाद उस लेवल में विप्लवी कार्यकलाप हमारे देश में, बंगाल में चला नहीं, लेकिन ईस्टर्न बंगाल में चलता रहा थोड़ा इधर उधर। और उसके बाद 1914 में फर्स्ट वर्ल्ड वॉर शुरू हो गया। फिर वैप्लविक कार्यकलाप का जो स्ट्रक्चर है पूरी तरह से बदल चुका था। तो भारतवर्ष में तो भारतवर्ष के वैप्लविक कार्यकलाप में Yugantar Dol का भूमिका हम लोग कभी भी नकार नहीं सकते, और बंगाल में तो हम लोग कभी नहीं कर सकते। तो क्योंकि उस जमाने में वैप्लविक अपना जो प्रोफेशन था, अपना अच्छा जीवन जी सकते थे वो लोग, वो सब छोड़ के केवल मात्र भारतवर्ष के स्वाधीनता के लिए, भारतवर्ष के फ्रीडम के लिए इन्होंने अपना जान दाव पे लगा दिए थे, करियर दाव पे लगा दिए थे। तो हम लोग सब सलाम करते हैं इन सब विप्लवियों को। तो इसी के साथ ये वीडियो खत्म करते हैं। आशा करते हैं तुम लोगों को थोड़ा मदद होगा। बुक जरूर पढ़ते रहो और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नए टॉपिक के साथ। Thank you.